कृपा एक बहुत ही समझदार लड़की थी। बचपन से पढ़ने में होनहार थी। कृपा जब बड़ी हुई तो उसने कॉलेज की पढ़ाई पूरी करके नौकरी के लिए अप्लाई किया और उसकी एक सरकारी बैंक में नौकरी लग गई। फ़ोन रखकर वो खुशी से अपने मम्मी पापा को ये बात बताने पहुँची तो वहाँ पंडित जी बैठे हुए थे और वहीं बराबर में कृपा के मम्मी पापा भी चिंता में बैठे थे।
देखिए मनोहर जी, कुंडली तो मैंने बना दी है, पर ग्रहों के हिसाब से जन्म कुंडली में मंगल ग्रह प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम और द्वादश भाव में बैठा हो तो कुंडली में मांगलिक दोष बनता है। इस हिसाब से आपकी बेटी कृपा मांगलिक है, इसके विवाह में तभी बाधाएँ आ रही हैं। आप इसकी पूजा जितनी जल्दी हो सके करवा लो। मैं चलता हूँ, नमस्ते। अब क्या करें सुजाता, मांगलिक दोष की पूजा तो करवानी ही पड़ेगी। देखता हूँ सारा खर्चा मिलाकर कितने का पड़ता है।
पिताजी, मैंने आपको पहले भी कहा था मुझे अभी शादी नहीं करनी, मैं कुछ समय बाद इस बारे में सोचूँगी। और आपको लगता है कि मेरी शादी इसी कारण से नहीं हो रही तो मुझे अपनी देवी माँ पर पूरा विश्वास है। वो मेरे जीवन में अपने आप किसी ऐसे व्यक्ति को भेज देंगी जो इन सब बातों का वहम नहीं करता होगा। पिताजी, आपको याद है आपके जिगरी दोस्त की बेटी गरिमा? उसकी तो कुंडली, गुण सब लड़के के साथ मेल हो गए थे। फिर छह महीने बाद ही उसका तलाक क्यों हो गया? फिर भी अगर आपको लगता है कि किसी पूजा से मेरा मांगलिक दोष दूर हो जाएगा तो मैं अपने हाथों से गरीब और बेसहारा लोगों को अन्न और वस्त्र दान करती रहूँगी। उनकी दुआओं में बहुत शक्ति होती है पिताजी, और असली पूजा भी वही है। पर कृपा बेटी, सुन तो। कृपा तो अपनी नौकरी लगने की बात बताने आई थी, पर वो अपने बारे में वो सब बातें सुनकर दुखी हो गई और देवी माँ के मंदिर चली गई। माँ, आप तो सब कुछ जानती हो, अगर मैं मांगलिक हूँ तो इसमें मेरा क्या दोष? लोग मांगलिक नाम सुनकर इतना सहम क्यों जाते हैं? जैसे मांगलिक होकर किसी लड़की ने या लड़के ने कोई पाप कर दिया हो। हे देवी माँ, मैं तो सिर्फ़ आप पर विश्वास करती हूँ। मेरा ये जीवन आपका दिया हुआ है, तो मेरे आने वाले जीवन की रक्षक आप ही हो माँ। मैं जानती हूँ आपके आशीर्वाद से मेरे जीवन में अपने आप कोई अच्छा जीवन साथी ज़रूर आएगा। माँ के मंदिर में जाकर कृपा को एक अलग सी शांति और हिम्मत मिलती है और अगले दिन से वो अपनी बैंक की नौकरी ज्वाइन कर लेती है। पर ना जाने कृपा के माता पिता के मन में उसके मांगलिक होने का डर बैठ गया था।
सुजाता, कृपा मांगलिक दोष की पूजा करवाने के लिए तैयार ही नहीं है। मुझे तो उसकी शादी की बहुत चिंता हो रही है। पता नहीं कोई अच्छा लड़का उसके लिए मिलेगा भी कि नहीं। पता नहीं ऐसे मन में विचार क्यों आ रहे हैं।
आप उसकी शादी की चिंता मत करो। कृपा अपनी देवी माँ पर बहुत विश्वास करती है और मैं जानती हूँ माँ दुर्गा अपने भक्तों के सारे संकट दूर करती हैं। देखना, कृपा की किस्मत में अच्छा और प्यार करने वाला जीवन साथी ज़रूर आएगा। चलो हम दुर्गा माँ के मंदिर चलते हैं और वहाँ पर गरीबों को अपने हाथों से दान पुण्य करेंगे ताकि हमारी बेटी को माँ का आशीर्वाद और गरीबों की दुआएँ मिले। ऐसे ही दिन बीत रहे थे। एक दिन कृपा अपनी जॉब से वापस आ रही थी। कृपा थोड़ी दूर ही पैदल चली कि अचानक उसने देखा एक ऑटो वाला एक बाइक को टक्कर मारकर भाग गया। कृपा तेज़ी से भागकर उस बाइक वाले लड़के के पास पहुँचती है। अरे, इन्हें तो काफ़ी चोट आई है, भैया जरा रुकना, इन्हें हॉस्पिटल ले जाने में मेरी मदद कीजिए प्लीज़।
कृपा उस अनजान लड़के को ऑटो में हॉस्पिटल ले जाती है। कृपा अपने पिताजी को फ़ोन कर देती है। कुछ घंटों बाद लड़के को होश आता है।
थैंक यू सो मच, आपने मेरी इतनी हेल्प की।
इसमें हेल्प की कोई बात नहीं, ये तो हर नागरिक का फ़र्ज़ है सर। वैसे ये मेरे पिताजी हैं। और फिर लड़का अपने फैमिली मेंबर को फ़ोन करता है। उसके मम्मी पापा भी कृपा को धन्यवाद देते हैं। उस लड़के का नाम राहुल था। वो एक कंपनी में जॉब करता था। धीरे धीरे कृपा और राहुल में दोस्ती हो जाती है। एक दिन।
कृपा, मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ। क्या तुम मेरी जीवन साथी बनोगी?
राहुल, तुम जैसा जीवन साथी पाकर कोई भी लड़की अपने आप को खुशकिस्मत मानेगी। पर राहुल, मैं मांगलिक हूँ। मेरी कुंडली में मांगलिक दोष है। कहीं मेरे कारण तुम्हें कुछ हो गया तो?
मैं इन सब बातों को नहीं मानता। आज हम मंगल ग्रह पर पहुँच गए हैं और फिर मंगल ग्रह का नाम खुद ही मंगल है, तो मेरे साथ मंगल ही होगा। मेरी जान बचाने वाली मेरे लिए हमेशा लकी रहेगी।
राहुल की सोच ने सबकी सोच को बदल दिया और सबकी रजामंदी से और माँ दुर्गा के आशीर्वाद से राहुल और कृपा की शादी बहुत धूमधाम से हो जाती है। आज राहुल और कृपा की शादी को 25 साल बीत चुके हैं और वो दोनों अपनी शादी की 25वीं सालगिरह मना रहे हैं अपने दोनों बच्चों श्वेता और सार्थक के साथ। बादलों के ऊपर एक सुंदर सा परिलोक था। परिलोक की रानी मंदाकिनी की एक बेटी थी जिसका नाम था सोनाली। सोनाली स्वभाव से बहुत घमंडी थी। वो एक राजकुमारी थी, इस बात का उसे बहुत घमंड था। एक दिन, माँ, अभी तक चांदनी नहीं आई, मुझे बाग में घूमने जाना है, शाम घिर आई है। आ जाएगी बेटी, सारा दिन तो वो तुम्हारे साथ ही रहती है। सुनैना को वैद्य जी के पास ले जाना था। तुम अपने कक्ष में जब सो रही थी, इसलिए वो हमसे आज्ञा लेकर चली गई। चांदनी रानी मंदाकिनी की दासी सुनैना की बेटी थी। सोनाली हर वक्त चांदनी को अपने पास रखती थी और सारा दिन हुक्म चलाकर उससे काम लेती थी। चांदनी, तुमने आने में इतनी देर लगा दी, मुझे बाग में घूमने जाना था। वो माँ की तबीयत ठीक नहीं है, वैद्य जी के पास ले गई थी। अच्छा सुनो, ये लहंगा तुम रख लो, इस पर लगे फूल टूट गए हैं। चलो अब बाग में टहलने चलते हैं। सोनाली परी अपने पुराने कपड़े चांदनी को दे देती थी। चांदनी जिसे खुशी खुशी पहन लेती थी। चांदनी एक गरीब परी थी, इसलिए वो स्वभाव से भी बहुत दयालु थी। एक बार सोनाली परी चांदनी परी के साथ परिलोक में घूम रही थी। सचमुच ये गरीब परियाँ कैसे जीवन जीती होंगी? मुझे तो रेशम और मखमल के बिस्तर पर ही नींद आती है। अरे मैं तो भूल ही गई, तुम भी तो एक गरीब परी हो चांदनी, तुम भी तो मेरी उतरन पहनने वाली परी हो। वैसे मेरी किस्मत अच्छी है, मैं एक अमीर परी हूँ क्योंकि मैं इस परिलोक की राजकुमारी हूँ। सब कुछ माया है,
घमंड का दर्पण चूर चूर होते देर नहीं लगती और किस्मत बदलने में देर नहीं लगती।
कौन है ये पागल बूढ़ी परी जो हमें ऐसे कटाक्ष दे रही है? चांदनी, तुम हमारे लिए बाग से तितलियाँ पकड़ कर ले आओ, हम उन्हें अपने कक्ष में सजा कर रखेंगे। सोनाली, बेजुबान तितलियों को मत पकड़ो, उन्हें चोट लगेगी। यदि तितलियों को कैद करोगी तो वो अपनी सुंदरता खो देंगी। ये मत भूलो चांदनी, तुम हमारी दासी की पुत्री हो, तुम हमारी नौकरानी हो, इसलिए हमारे आदेश का पालन करना तुम्हारा कर्तव्य है। जाओ और जाकर बाग में से तितलियों को पकड़ कर लाओ। चांदनी को सोनाली की बात माननी पड़ती है और वो तितलियों को पकड़ने के लिए चली जाती है। एक युवक ये सब देख रहा होता है और कुछ देर बाद,
एक सुंदर सी राजकुमारी के लिए राजकुमार अंगद की ओर से यह खूबसूरत तोहफा।
आपका तोहफा हमें पसंद आया राजकुमार अंगद। आपको पहले कभी इस राज्य में नहीं देखा।
राजकुमारी, मैं स्वप्नलोक का राजकुमार अंगद हूँ। मैंने सुना था कि परीलोक की राजकुमारी सोनाली बेहद खूबसूरत है और आज देख भी लिया।
शुक्रिया राजकुमार अंगद। सोनाली के मन को राजकुमार अंगद भा जाता है। वो अंगद को दोबारा मिलने का वादा करके चांदनी के साथ महल वापस आ जाती है। रानी मंदाकिनी सोनाली का इंतज़ार कर रही होती है। सोनाली, मैं तुम्हारी ही प्रतीक्षा कर रही थी। यक्षलोक के राजा जयवर्धन के पुत्र यशस्वी का रिश्ता तुम्हारे लिए आया है।
हाँ बेटी सोनाली, राजकुमार यशस्वी एक बार तुमसे मिलना चाहते हैं। उन्होंने कल सुबह तुम्हें नील घाटी के पास वाले बाग में बुलाया है। कल उनसे मिलने चली जाना।
पर माँ, मुझे अभी विवाह नहीं करना। सोनाली, विवाह करने के लिए तुम पर कोई ज़ोर नहीं डालेगा, पर एक बार मिलने में क्या हर्ज है? ठीक है माँ, ठीक है पिताजी, मैं राजकुमार यशस्वी से मिल लूँगी। सोनाली चांदनी के साथ अपने कक्ष में आ जाती है। कल प्रातः तो मुझे राजकुमार अंगद से मिलने जाना है और माताजी और पिताजी ने मुझे यशस्वी से मिलने के लिए बोल दिया है। क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा। पर एक तरकीब है। ये तुम क्या कह रही हो सोनाली? मैं तुम्हारा रूप ले लूँ? मतलब मुझे तुम्हारी शक्ल लेनी होगी। पर किसी को शक हुआ तो? तुम ऐसा क्यों कर रही हो? जैसा मैं कहती हूँ वैसा करो। राजकुमारी मैं हूँ या तुम? चांदनी सोनाली का रूप ले लेती है। चांदनी सोनाली के रूप में राजकुमार यशस्वी से मिलने जाती है। चांदनी बहुत घबरा रही थी क्योंकि भले ही शक्ल सोनाली की थी, पर मन तो चांदनी का ही था।
सोनाली, तुम मेरे साथ विवाह के लिए खुश तो हो ना? तुम देखने में बहुत खूबसूरत हो।
शुक्रिया राजकुमार।
आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आप जैसे कुशल और होनहार राजकुमार के साथ विवाह कर सकूँ, पर मैं कुछ वक्त लेना चाहती हूँ इस विवाह को हाँ करने के लिए।
कोई बात नहीं राजकुमारी सोनाली, आप जितना समय लेना चाहती हैं, ले सकती हैं। मैं आपके जवाब का इंतज़ार करूँगा।
राजकुमार से मिलकर चांदनी वापस महल आ जाती है। अब जब भी राजकुमारी सोनाली को यशस्वी से मिलना होता, वो चांदनी को अपना रूप देकर भेज देती थी। राजकुमारी सोनाली अंगद से प्यार करने लगती है। उधर यशस्वी को भी सोनाली बनी चांदनी अच्छी लगने लगती है। एक दिन राजकुमारी सोनाली ने सोचा, आज राजकुमार अंगद नहीं आए, क्यों ना आज मैं खुद उनके राज्य उनसे मिलने चली जाऊँ। राजकुमारी सोनाली राजकुमार अंगद से मिलने उनके राज्य स्वप्न लोक जाती है। भैया, ये राजकुमार अंगद का महल कौन सा है?
राजकुमार अंगद, वो सामने उनका महल है।
जी सुनिए, मुझे राजकुमार अंगद से मिलना है, आप बता सकते हैं वो कहाँ मिलेंगे?
जी, मैं ही राजकुमार अंगद हूँ। बताइए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ?
आप आप राजकुमार अंगद हैं तो वो?
वो कौन? अरे सुमेर, अच्छे से नहला दिया ना घोड़ों को। आज हमें घुड़सवारी के लिए जाना है।
सुमेर, तुम्हारा नाम सुमेर है? सोनाली भागती हुई जाती है। सुमेर उसके पीछे जाता है।
सोनाली, मैं तुम्हें पसंद करता था, इसलिए मैंने तुम्हें झूठ बोला। यदि मैं तुमसे यह कहता कि मैं राजकुमार अंगद के महल में दास हूँ तो तुम मुझे कभी भी प्यार ना करती।
तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं एक गरीब दास के साथ प्यार करूँगी? नामुमकिन। आज के बाद मेरा और तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है। चले जाओ यहाँ से, वरना मैं अपने माता पिता को कहकर तुम्हें सलाखों के पीछे कैद करवा दूँगी।
इसका मतलब तुम्हें सिर्फ़ ऐशो आराम से प्यार है। सोनाली, तुम्हें मेरे से कभी प्यार हुआ ही नहीं। देखना, एक दिन तुम भी सच्चे प्यार को तरसोगी।
सोनाली वापस महल आ जाती है। ये सब कीमती उपहार कैसे चांदनी? राजकुमारी, ये सब उपहार मुझे राजकुमार यशस्वी ने दिए हैं और वो जल्दी ही विवाह की बात करने के लिए पूछ रहे हैं। मैं क्या करूँ? ये सब उपहार मेरे हैं, इन पर सिर्फ़ मेरा हक है। उस गरीब भिखारी अंगद पर विश्वास करके मैंने बहुत बड़ी भूल की है। चांदनी, तुम्हें इस चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब कल मैं खुद राजकुमार यशस्वी से मिलने जाऊँगी। ये सारे उपहार हमें दे दो और जाकर हमारे स्नान की व्यवस्था करो। ठीक है राजकुमारी सोनाली। अगले दिन सोनाली खुद राजकुमार यशस्वी से मिलने जाती है।
राजकुमारी सोनाली, आज आप मुझे कुछ अलग ही दिखाई पड़ रही हैं, और भी ज़्यादा खूबसूरत।
खूबसूरत तो मैं पहले से ही हूँ। पूरे परिलोक में मुझसे ज़्यादा सुंदर कोई भी नहीं है।
राजकुमारी सोनाली, ये आप क्या कर रही हैं? आपने जादू से इस निर्दोष पक्षी को क्यों मार दिया?
कैसे नहीं मारती राजकुमार यशस्वी? इसने हमारे कपड़ों के ऊपर अपनी विष्ट गिरा दी। इसे दिखाई नहीं दिया कि इस परिलोक पर राजकुमारी सोनाली के कपड़ों को गंदा करना इसे कितना भारी पड़ सकता है। इसे सबक सिखाना ज़रूरी था।
ये राजकुमारी सोनाली का प्यार इतना बदला बदला सा क्यों है? कल तक तो ये बहुत ही दयालु थी। जब कल एक पक्षी को चोट लग गई थी तो इन्होंने प्रेम से सहलाया था और आज अपने उन्हीं हाथों से एक निर्दोष पक्षी की जान ले ली। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मुझे सच्चाई का पता लगाना ही होगा।
राजकुमारी सोनाली महल वापस चली जाती है, तभी सुमेर आ जाता है।
राजकुमार यशस्वी, राजकुमार अंगद ने मुझे आपकी सेवा में भेजा है। उन्होंने आपको उनके महल भोजन पर आमंत्रित किया है। राजकुमार यशस्वी, यदि आप मेरी बात का बुरा न माने तो क्या मैं जान सकता हूँ राजकुमारी सोनाली और आप? नहीं नहीं सुमेर, हम तुम्हें कई वर्षों से जानते हैं। इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है। राजकुमारी सोनाली और मेरा रिश्ता पक्का हुआ है। कुछ ही दिनों में मैं और राजकुमारी सोनाली विवाह के बंधन में बंधने वाले हैं। क्या हुआ सुमेर? तुम उदास क्यों हो गए?
सुमेर राजकुमार यशस्वी के बार बार कहने पर सारी बात बताता है, जिसे सुनकर राजकुमार यशस्वी चकित हो जाता है। सुमेर के जाने के पश्चात राजकुमार यशस्वी सोचता है।
इसका मतलब राजकुमारी सोनाली ने मेरे साथ धोखा किया। मैं इस सच्चाई का पता लगाकर ही रहूँगा।
एक रात राजकुमार यशस्वी चुपके से परिलोक में राजकुमारी सोनाली के कक्ष में पहुँचता है। चांदनी, हम सोच रहे हैं हम राजकुमार यशस्वी से विवाह के लिए कल हाँ कर देंगे। अच्छा हुआ हम सुमेर के जाल में नहीं फंसे। अगर हम कुछ दिनों तक तुम्हें अपने रूप में राजकुमारी सोनाली बनाकर ना भेजते तो आज राजकुमार यशस्वी हमसे दूर हो चुके होते। चांदनी, तुमने साबित कर दिया कि तुम हमारी सबसे प्रिय दासी हो।
इसका मतलब चांदनी राजकुमारी सोनाली के रूप में हमसे मिलती रही। राजकुमारी सोनाली ने अपने मतलब के लिए इस बेचारी का इस्तेमाल किया, पर हम चांदनी से ही विवाह करेंगे, क्योंकि हम हृदय से उससे ही प्रेम करते हैं। हमारा मन चांदनी के साथ जुड़ा हुआ है, न कि सोनाली के साथ।
अगले दिन राजकुमार यशस्वी सारी बात अपने माता पिता को बताते हैं, जिसे सुनकर राजकुमार यशस्वी के माता पिता भी क्रोध में आ जाते हैं, पर
माताश्री, पिताश्री, मैं चांदनी से बहुत प्रेम करता हूँ और मैं उसी से विवाह करना चाहता हूँ। तो क्या हुआ? चांदनी एक गरीब परी है, परंतु उसका हृदय तो अमीर है।
राजकुमार यशस्वी अपने माता पिता के साथ परिलोक पहुँचता है और वहाँ जाकर सारी बात सोनाली के माता पिता को बताता है। राजकुमार यशस्वी, हम सोनाली की तरफ़ से आपसे क्षमा मांगते हैं। चांदनी भी हमारी बेटी की ही तरह है। हम स्वयं उसका विवाह आपके साथ करवाएँगे।
पर माँ, राजकुमार यशस्वी को तो आपने हमारे लिए पसंद किया था, फिर आप एक गरीब परी की शादी किसी राजकुमार से कैसे करवा सकती हो? सोनाली, हमने राजकुमार यशस्वी को तुम्हारे लिए ही पसंद किया था, पर भूल तुमसे हुई है। तुमने अपने स्वार्थ के लिए चांदनी को मोहरा बनाया। अब इसमें आप कुछ नहीं बोलेंगी, ये हमारी आज्ञा है। और फिर सबकी रजामंदी से धूमधाम से चांदनी परी का विवाह राजकुमार यशस्वी से हो जाता है।
Thanks for watching.